हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके लिए बहुत ही हटके और नई रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम बनाएंगे 250 ग्राम कलेजी और तीन अंडों के साथ। 100% गारंटी है मेरी कि आपने ये रेसिपी कहीं नहीं देखी। तो चलिए अपने रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं और अगर आपको रेसिपी पसंद है तो ज़रूर से मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहले हम 250 ग्राम कलेजी लेंगे, उसे अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे, उसमें तीन अंडे डालेंगे और अंडे डालकर दोनों को सबसे पहले मिक्स कर देंगे। मतलब कि अंडे और कलेजी को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अंडों को साथ में फेंट लेंगे। इसमें वन टेबल स्पून लहसुन अदरक का कूटा हुआ मोटा मोटा पेस्ट डालेंगे, वन टेबल स्पून भरकर धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून जो है तो हल्दी पाउडर डालेंगे, वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, हाफ टी स्पून जो है तो नमक डालेंगे, एक छोटा बॉल भरकर जो है तो दही डालेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से जो है तो एक स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे, नहीं तो फिर हाथ से मिक्स कर लेंगे, लेकिन मिक्स करना बहुत ज़रूरी है, तभी जो है तो अंडों में और कलेजी में सारे स्पाइसेस अच्छी तरह से मिक्स होंगे। इसे आधा घंटा हम इसी तरीके से छोड़ देंगे मैरिनेशन के लिए। अब आधा घंटा हो चुका था, अब हम एक कुकर लेंगे और कुकर में ये मैरिनेट की हुई कलेजी जो है तो इस तरह से डाल देंगे। अब इसे भी अच्छी तरह से जो है तो हम मिक्स करेंगे। अब गैस ऑन करेंगे और गैस पर जो है तो ये कुकर रख देंगे हम इस तरह से। इसमें टू टेबल स्पून भरकर हम ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद में इसे अच्छी तरह से जो है तो हम मिक्स करेंगे, क्योंकि इसमें अंडे हैं ना फेंटे हुए तो ये बहुत जल्दी नीचे कुकर को चिपक जाते हैं। तो थोड़ा सा इसे पकने देंगे ऑयल डालने के बाद में, और फिर इसे अच्छी तरह से जो है तो हमें मिक्स करना है ताकि जितने भी अंडे हैं तो एकदम कुकर को चिपक ना जाए। चिपक जाएंगे तो फिर ये नीचे से अंडे जलेंगे और इसमें स्मेल भी जलने की बैठ जाएंगी, तो इसलिए इस बात का आप ज़रूर ख्याल रखें। तो हम जो है तो लगातार चमचा चलाते रहेंगे कुकर में और नीचे चिपकने देंगे, चिपकने नहीं देंगे और अंडों को अच्छी तरह से जो है तो कलेजी में मिक्स होने देंगे। रहते रहते जो है तो अंडे जो है तो एकदम थिक हो जाएंगे, जैसे हम अंडा भुर्जी बनाते हैं ना, बस उसी तरीके का इसमें टेक्सचर आ जाएगा। तो देखिए रहते रहते जो है तो सारे अंडे थिक हो चुके थे इसे, लेकिन हम लगातार चलाते रहेंगे, एकदम से हमें ज़्यादा इसे चिपकने नहीं देना। नीचे ये चिपक जाएगा तो फिर से मैं आपको कहूँगी कि नीचे से जल जाएगा। तो देखिए इसमें एकदम जो है तो अंडा भुर्जी वाला टेक्सचर आ चुका है ना, बस इस टाइम पर जो है तो हम हाथ रोक देंगे और इसमें वन गिलास वाटर डालेंगे। तो अब वाटर डालने के बाद भी जो स्पैचुला से जो है तो अच्छी तरह से हमें इसे मिक्स करना है, नीचे ऊपर कर लेना है ताकि जो है तो ये सारा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। बेसिकली हमें इसे जो है तो इसी तरह से बॉईल करना है। अब जो है तो कुकर का ढक्कन लेंगे हम और कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसे मिक्स करने के लिए साइड में रख देंगे मीडियम टू लो फ्लेम पर। फुल फ्लेम पर नहीं रखना, नहीं तो जल्दी जल जाएगा। फिर से गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक पैन रखेंगे, वन टेबल स्पून पीनट लेंगे, वन टेबल स्पून धनिया लेंगे साबुत वाला, वन टेबल स्पून ज़ीरा लेंगे, वन टेबल स्पून भरकर ड्राई कोकोनट लेंगे, कुछ गरम मसाला लेंगे जैसे चार से पाँच लौंग, चार से पाँच जो है तो आ, काली मिर्च लेंगे, दो से तीन हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा लेंगे। इसे हल्की आंच पर हमें रोस्ट करना है ताकि इसके बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ जाए। अब इसे रोस्ट करने के बाद पाँच मिनट ठंडा करेंगे और इस तरह से मिक्सी के जार में डाल देंगे और सूखा सूखा उस इसका इस तरह का मसाला बनाकर रेडी करेंगे। जितना ज़्यादा बारीक हो सके उतना ज़्यादा बारीक हमें ये मसाला करके रेडी करना है। अब इस मसाले को भी एक प्लेट में निकाल देंगे। यकीन मानिएगा ये मसाला जब हम पीस के निकालते हैं इसकी बहुत बढ़िया खुशबू आती है। अब मसाला होने के बाद में हम देखेंगे कलेजी बॉईल हुई है या नहीं। कुकर का ढक्कन खोलेंगे, कलेजी बढ़िया तरीके से बॉईल हो चुकी थी। अब इसमें थोड़ा सा पानी था, ज़्यादा पानी तो नहीं रहा था, थोड़ा सा पानी था क्योंकि कलेजी को गलते हुए भी दस से बारह मिनट हो चुके थे। अब जो कलेजी इसके एक एक पीस जो है तो एक भगोनी में हम इस तरह से निकाल लेंगे।
अलग अलग करके हमें पीस निकालना है, बस इसी तरीके से नहीं निकालना। तो हमने सारे कलेजी के पीस जो है तो निकाल लिए। इसके ऊपर एक छन्नी रखेंगे और छन्नी के ऊपर जो ये अंडा भुर्जी जो इसमें थी ये पूरी हम डाल देंगे और इसका एक स्पैचुला से सारा इसे प्रेस कर देंगे ताकि इसके अंदर का जितना भी वाटर है वो निकल जाए। तो देखिए कलेजी इसका जो है स्टॉक यानी इसका जितना भी वाटर है यानी यखनी है ये साइड में रख देंगे। अब ये जो अंडा भुर्जी बची है ना तो इसमें थोड़ी सी अनियन वगैरह डालकर हम अंडा भुर्जी की तरह इसे इंजॉय कर सकते हैं, बिल्कुल भी फेंकने की ज़रूरत नहीं। अब हम इस तरीके की एक देगची लेंगे, ये देख लेंगे, इसमें फोर से फाइव टेबल स्पून जो है तो ऑयल डालेंगे। दो मीडियम साइज़ के अनियन को हमने सिर्फ थोड़ा सा पानी डाल के पीसा है, लेकिन जो मसाले का पॉट था यानी मिक्सर का पॉट था ना जिसमें हमने मसाला पीसा था, उसी में हमने ये है तो अनियन को पीस कर रेडी किया था। इसमें वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट मिलाया, इसे इस तरह से हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक के हमने भून लिया है। अब इसमें आधा गिलास हम वाटर डालेंगे, वन टेबल स्पून भरकर लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और जो हमने मसाला बनाकर रखा है ना वो इसमें डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से जो है तो हम भून करके रेडी कर लेंगे। जो अंडा भुर्जी हमने निकाली है ना उसे बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ऑयल और थोड़ी सी समार वगैरह डाल के हम अंडा भुर्जी जैसा बना लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। पूरा कलेजी का जो है तो इसमें अरग होता है तो बहुत ही अच्छा वो भी अंडा भुर्जी बनती है, इसे बिल्कुल भी वेस्ट नहीं जाने देना है, अच्छी तरह से पका के इंजॉय कर लेना है। मसाला डालने के बाद में इसमें अच्छी तरह से हम भून लेंगे। भूनने के बाद में इसमें टू टेबल स्पून जितना धनिया पत्ता डालेंगे। धनिया पत्ता डालने के बाद में फिर से इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएंगे ताकि जितना भी ऑयल है ये सारा सेपरेट हो जाए और मसाला बहुत ही अच्छा तरीके से भुन जाए। यकीन मानिए पूरे किचन में इसकी खुशबू फैल गई थी, इतना अच्छा ये मसाला हमने भून कर रेडी किया था। इसमें नमक डालेंगे अपने स्वाद के अनुसार। नमक डालने के बाद में फिर से अच्छी तरह से हमें इसे भून लेना है ताकि जो है तो इसका स्वाद बहुत ही अच्छा आए और एकदम औसम है। लेकिन नमक आपको देखकर ही यूज़ करना है क्योंकि हमने कलेजी में भी काफ़ी नमक मिक्स किया है ना, वरना ज़्यादा नमक हम डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा इसमें नमक ना हो जाए, इस बात का ज़रूर ख्याल रखें। तो अब ये हमारा बढ़िया तरीके से मसाला भून करके रेडी हो चुका था। इसने सारा जो है तो ऑयल रिलीज़ कर दिया था। बस इतना ही हमें इसे भून कर रेडी कर लेना है। अब जो हमने कलेजी और उसका स्टॉक निकाल के रखा है ना वो डालेंगे। गाइस एक बार मेरे कहने पर आप इस तरह से कलेजी का सालन एक बार ज़रूर बना के देखेंगे, इतना बेहतरीन टेस्ट का बनता है ये, बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन इसका टेस्ट आता है। अंडा भुर्जी हमने इसलिए इस्तेमाल उसमें नहीं की कि इसकी जो है तो थिकनेस अलग ही हो जाएंगी और अंडे की जो भुर्जी है वो अलग हो जाएंगे और इसका जो सालन यानी ग्रेवी है वो अलग हो जाएगा। सिर्फ इसका हमें फ्लेवर चाहिए था इसलिए हमने इसे इस्तेमाल किया था। इसमें बिल्कुल भी हमने वाटर इस्तेमाल नहीं किया। अब इसमें एक टोमेटो को हमने इस तरह से मोटा मोटा चॉप कर लिया और इस तरह से डाल देंगे और इसे जो है तो हल्की आंच पर पकने देंगे पाँच से सात मिनट। अगर आपको और भी ज़्यादा पतला ये कलेजी का कोरमा चाहिए ना तो आप इसमें थोड़ा सा वाटर डालें और पकने दें, और नहीं तो फिर इसी तरीके से हम पकने देंगे। इसे नीचे ऊपर नीचे ऊपर करेंगे ताकि दानेदार कोरमा बने। तो यहाँ पर हमारा जो है तो कलेजी का बेहतरीन सा कोरमा रेडी है। अब हम एक सर्विंग डिश लेंगे, इसमें सर्व करेंगे। तो देखिए इसका लुक देखिए, इसका टेक्सचर देखिए कितना ज़्यादा बेहतरीन आया। I hope guys आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।